हाय नमस्कार बच्चों, आप सबों का स्वागत है आपका प्यारा channel AtoZ study point पर। आज हम sugam hindi कार्यपुस्तिका पेज इक्यासी का अध्ययन कर रहे हैं, जो आपके कमेंट पर ये मैसेज आया था, तो आपने मैंने कमेंट को पढ़ा तो देखे कि इसे बनाना आवश्यक है, इसे नहीं पूरा किए थे, तो उसी के बारे में आज हम पेज इक्यासी का अध्ययन करें। तो मेरे साथ बने रहिए और अपना कार्यपुस्तिका को खोलें और बारी बारी से इसको देखें, समझें और अपना वर्कबुक तैयार करें। चलिए देखते हैं क्या क्वेश्चन किस तरह से टॉपिक पूरा किया जाएगा। यहाँ देख रहे बच्चों, नीचे दिए गए शब्दों की मदद से कविता आगे बढ़ाइए। यह शब्द या बाग बगीचे, बादल, जल, ताल तलैया, बच्चों की टोली। तो यहाँ आपको बता दिया है, रिमझिम रिमझिम बादल बरसा, भर गए सारे ताल तलैया। तो इसको लिखे हैं, बाग बगीचे झूम रहे हैं, पेड़ पौधे हंस रहे हैं, बच्चों की टोली दौड़ी, वर्षा रानी स्वागत है, झूम झूम कर आओ गावें, रिमझिम रिमझिम वर्षा पानी। इस तरह से आप कविता को लिख सकते हैं। ये हम सोच सोच के लिखे हुए हैं। आप भी अपने आधार से लिखने का प्रयास करेंगे। अगर इससे भी और अच्छा लिख सकते हैं तो लिखने का प्रयास अवश्य करेंगे। उसके बाद देखते हैं क्या दिया बच्चों। यहाँ पर कुछ कहानी दी हुई है, चित्र देखकर कहानी की रचना कीजिए। तो इसे अभी हम नहीं लिखे हैं, इसको हम बाद वीडियो में अपडेट कर देंगे आपको। आइए देखते हैं यहाँ पर क्या दिया है। यहाँ पर दिया है कि सोचिए कि आपके मोहल्ले में या गांव में पानी की बड़ी ही किल्लत है। तो सुबह जब नल में पानी आता है तो मोहल्ले के सभी लोग अपने अपने बर्तन लेकर पानी भरने आ जाते हैं। तब वहां पर क्या माहौल होता होगा, आप उस माहौल को समझिए और घटना में अखबार को छापिए, यही कह रहा है। तो इसको देखिए, इस तरह से अपने गांव शहर में जिस तरह ये चीज होता है उसी घटना का ये वर्णन करते हुए आपको कह रहा है कि पेपर में छपवाना है तो किस तरह उसको लिखेंगे बच्चों। तो ध्यान रहे क्या लिखेंगे, सुबह होते ही गांव में पानी की किल्लत शुरू हो जाता है, शुरू हो जाती है, यहाँ लिख दीजिए शुरू हो जाती है। नल पर काफी संख्या में लोगों की भीड़ जम जाती है, झगड़ा झंझट भी हो जाता है, क्योंकि एकमात्र यही नल है, यानी गांव में एक ही नल है, तो जिसमें सभी लोग उसमें पानी लेने के लिए आते हैं, तो धक्का मुक्की हो जाता है कि पहले हम लेंगे, पहले हम लेंगे, तो इस तरह झगड़ा झांटी होता है। तो शुद्ध जल पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध नहीं है, इसलिए मरकुंडा गांव में तीन चापा नल देने की कृपा करें। किसको कह रहे हैं, ये हम पेपर में छपाए, तो इसको जब पढ़ेंगे तो वो आपका जिस तहसील से होगा, जिस ब्लॉक से होगा, वहां के सीओ वीडियो उसका अवलोकन करेंगे, तो, तो वो देखेंगे कि यदि इस तरह की कोई प्रॉब्लम है तो वो समस्या दूर करने का प्रयास करेंगे। इस तरह से आप लिख सकते हैं। ये पेज इक्यासी आपका बच्चों कंप्लीट हो जाता है। इस तरह से लिखने का प्रयास करेंगे। मैं आपको मदद कर रहा हूं, आप अपनी आधार से और भी इसे अच्छी तरह से सुधार के लिख सकते हैं। आइए देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक क्या दिया है। उसके बाद दिया है बच्चों, यहाँ देखिए कुछ कथावाचक कह रहा है कि ये कौन है और ये कौन है, ये क्या कह रहा है, या तो इसको कोई धमका रहा है तो ये डर के मारे कुछ कह रहा है। तो इस तरह से आप कुछ समझ समझ के अपने आधार से लिख सकते हैं।
कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद क्या दिया है, यहाँ पर शेर को पिंजरे में देखकर सेठ जी बड़ा आश्चर्य हुआ। तो यहाँ जो कहानी दी हुई है, इस कहानी को भली भांति आप पढ़िए और देखिए कि शेर से बड़े ही आश्चर्यचकित भाव से बतियाने लगे। कौन? सेठ जी शेर से बात करने लगे। क्यों? कि शेर जो था वो जंगल में कहीं किसी का फसल खा रहा था तो उसको पिंजरे में बंद कर दिया और ये देख रहा था। अब ये शेर जो था ना वो धूर्त था, वो धूर्त था और वो कहता कि हमको निकाल दीजिए, हम आपको उपहार देंगे। तो सेठ ने सोचा, क्या सोचा, चलिए उसी के बारे में देखते हैं क्या दिया है। दिया हुआ है कि सेठ जी कहता अरे तुम पिंजरे में क्या कर रहे हो? शेर भाई, शेर कहता मेरे दांत नहीं है, मैं बूढ़ा हो गया हूं, मुझे बाहर करें। सेठ जी कहता है क्षमा करना शेर राजा, मुझे दिखाई कम देते हैं। ये जानी सेठ जी झूठ बोले। शेर कहता है सेठ तुम मेरे बात को नहीं माना, तुम धूर्त हो। तो इस तरह की बात को वो कहता है, यानी वो उसको निकालता तो वो सेठ जी को खा जाता। इस तरह की बात को वो कह रहा है। इस तरह से रचना रचित कर सकते हैं। ये रचना पर आधारित है, बातचीत करके आप इससे भी अच्छा लिख सकते हैं। आइए बच्चों उसके बाद देखते हैं। यहाँ पर आपका दिया हुआ है, क्या दिया है देखेंगे कि रवि, प्रिया और मोनू आज बहुत खुश हैं और क्योंकि आज उनके विद्यालय में बाल दिवस मनाया जा रहा है और विद्यालय में बाल दिवस पर क्या क्या होगा जरा सोचकर एक अनुच्छेद लिखिए। आप भी अपने विद्यालय में बाल दिवस मनाते हैं तो किस तरह मनाते हैं तो उसको देखेंगे आप और देखने के बाद क्या करेंगे, उसे अपनी आधार से उसको अवलोकन करेंगे। आइए देखते हैं क्या दिया है। लिखेंगे रवि, दीपिका और मोनू आज बहुत खुश हैं क्योंकि विद्यालय में बाल दिवस का आयोजन किया जाना है। सभी बच्चे माला, बेलून, रंगीन पेपर खरीदकर विद्यालय को सजा रहे हैं और आपस में मिलकर इस कार्यक्रम का आयोजन कर रहे हैं। आप भी अगर किसी बर्थडे में जाते हैं, किसी की हैप्पी डे होता है तो वहाँ अगर आप जाते हैं तो किस किस तरह की सजावट करते हैं, तो उसी तरह से आप भी ये स्कूल में आप बाल दिवस मना रहे हैं या शिक्षक दिवस मना रहे हैं या कोई भी त्यौहार को मना रहे हैं तो किस तरह मना रहे हैं उसी का अवलोकन लिखना है। तो इसमें दिया है बाल दिवस के बारे में। बाल दिवस में जो जो आप करते हैं उसी का वर्णन करते हुए लिखना है, यही इसमें दिया है। आइए देखते हैं नेक्स्ट में क्या दिया है। देख रहे हैं बच्चों, आपका पेज ये 83 है। यदि नीचे दिए गए पत्र को ध्यान से पढ़िए, ये आवेदन पत्र है छुट्टी के लिए। तो सेवा में प्रधानाध्यापिका राज्य की कृत मध्य विद्यालय रांची झारखंड, विषय बुखार के कारण छुट्टी हेतु आवेदन पत्र। तो महोदया, सविनय निवेदन है कि मैं आपके विद्यालय की कक्षा आठ की छात्रा हूँ। मैं मलेरिया की चपेट में आ गई हूँ। चिकित्सक ने कहा कि मुझे चार पाँच दिन तक घर में आराम करना होगा। इस कारण में दिनांक ये डेट दिया हुआ है यहाँ से यहाँ तक यानी दस चौदह तारीख से अठारह तारीख तक विद्यालय में उपस्थित नहीं हो सकेंगे, ये कह रहा है। तो अतः आपसे विनम्र निवेदन है कि मुझे पाँच दिनों की छुट्टी स्वीकृत करने की कृपा की जाए, इसके लिए मैं आपकी अत्यंत आभारी रहूंगी। तो ये आपका एप्लीकेशन लिखा हुआ है, तो इस एप्लीकेशन के माध्यम से आपका क्वेश्चन आंसर दिया जा रहा है, तो उसी का हम क्वेश्चन आंसर इससे माध्यम से हम हल करेंगे। आइए प्यारे बच्चों, अगर हमारे चैनल पर आप नए हैं तो subscribe अवश्य करें, क्योंकि मैं प्रत्येक दिन आपके लिए नए नए टॉपिक लेकर आपके साथ हाजिर होता हूं और आपकी सेवा में लगा रहता हूं। तो आपका फर्ज बनता है कि मेरे इस चैनल को subscribe करें और वीडियो को अंत तक देखें। वीडियो देखने में काफी अच्छा लगा तो like अवश्य कीजिएगा और दोस्तों को शेयर अवश्य कीजिएगा। आइए देखते हैं क्या दिया है। पत्र किसने लिखा है? तो पत्र किसने लिखा है आप देख सकते हैं, विनीता रानी ने पत्र लिखी है, तो यहाँ लिखेंगे विनीता रानी ने लिखी है। समझिए, समझने के बाद खुद अपने से आप लिख सकते हैं। आइए उसके बाद पत्र किसको लिखा गया? तो पत्र किसको लिखते हैं? ये बच्ची जो लिखी है पत्र किसको लिखे है? तो प्रधानाध्यापिका को लिखा है, ये देख रहे हैं। तो ये जो लिखे हैं तो लिखेंगे प्रधानाध्यापिका को लिखे हैं। पत्र किस तारीख को लिखा गया? तो पत्र लिखने की डेट देखिए यहाँ पर दिया है, तो यही डेट को यहाँ पर लिखेंगे। पत्र किस बारे में लिखा गया? तो पत्र जो ये लिखा है किसके बारे में लिखा है? विषय को देखेंगे, क्या लिखा है? बुखार के कारण छुट्टी हेतु आवेदन पत्र, यही इसमें लिख देंगे। यहाँ पर इसमें पूरा लिख देना है। क्या लिखना है? बुखार के कारण छुट्टी हेतु आवेदन पत्र, यही लिखना है। उसके बाद देखते हैं पत्र में संबोधन के लिए किस शब्द का इस्तेमाल किया? तो महोदया शब्द का प्रयोग किया गया। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ प्रधानाध्यापिका, उसका यहाँ महोदया है ना, तो यही आपका संबोधित किया गया। पत्र में पता क्या लिखा है? तो लिखा है राजकीयकृत मध्य विद्यालय रांची। ये देखिए आपका पता ये आपका दिया हुआ है। इस तरह से ये पेज बच्चों आपका 83 ये खत्म हो जाता है। ये sugam hindi कार्य पुस्तिका आपका हम अध्ययन कर रहे हैं, जो हम सीरीज चलाए हुए थे। उसके बाद ये देख रहे हैं पेज आपका 84 दिया हुआ है, इसको हम अच्छी तरह से लिखेंगे। अगर आपको अच्छी तरह नहीं दिखाई दे रहा है तो इसको फिर हम बदल के अच्छी तरह से लिख के आपको फिर पुनः बताएंगे। ये आपका 84 अभी इनकम्प्लीट है, हम पुनः इसको रिव्यू करके अच्छी तरह से सरल भाषा में आपको पेश करेंगे। मेरे वीडियो को देखना ना भूलें। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो यथाशीघ्र subscribe अवश्य कर लें। आइए देखते हैं नेक्स्ट में क्या दिया है, कौन सा टॉपिक दिया है बच्चों। ध्यान रहे कि पढ़ाई वो चीज होता है कि subscribe करने से आप पढ़ाई नहीं कर सकते हैं। Subscribe करने से आप उसमें जुड़े तो आप वीडियो को देखें, काफी संख्या में वीडियो को देखें। आप लोग वीडियो को देख नहीं रहे हैं। वीडियो को जब आप देखिएगा नहीं तो समझिएगा प्यारे बच्चों, कैसे समझिएगा। तो आइए देखते हैं क्या दिया है। यहाँ पर दिया है कि गांव में जगह जगह गंदगी फैली हुई है, तो सरपंच साहब के पास एक सफाई करने हेतु आवेदन पत्र लिखना है, प्रार्थना पत्र लिखना है। तो प्रार्थना पत्र कैसे लिखेंगे चलिए देखते हैं। लिखेंगे सेवा में श्रीमान सरपंच महोदय, विषय गांव की सफाई कराने हेतु प्रार्थना पत्र।
यहाँ लिखेंगे, महोदय, नम्र निवेदन है कि हमारे गांव में गंदगी का जाल बिछा हुआ है, गांव के लोग बीमार हो रहे हैं और बरसात के दिनों में कीचड़ हो जाने के कारण हैजा का प्रकोप बहुत ज्यादा हो जाता है। उसके बाद क्या कहता है, अतः सरपंच साहब से प्रार्थना है, क्या कहता है, सरपंच साहब से प्रार्थना है कि यथाशीघ्र सफाई करवाने की कृपा करें। आपका ग्रामीण। इस तरह से आप लिखेंगे तो आपको बहुत ही अच्छी सरल भाषा में आपको लिखने का अभ्यास भी हो जाएगा। इस तरह से इसको लिखिए, देखिए काफी अच्छी सरल ढंग से लिखे हुए हैं। चलिए उसके बाद देखते हैं, ये आपका बच जाता है बच्चों, ये नीचे में टॉपिक जो दिया है ये बच जाता है, ये 85 का है, इसे हम लिखकर पुनः आपको फिर से अपडेट कर देंगे। मेरे वीडियो को अंत तक देखें, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching my video.